Valuation क्या होती है और किस तरीके से Valuation को कैलकुलेट किया जाता है। Valuation का मतलब है अगर आप अभी कोई बिजनेस कर रहे हो, उसको बेचने के लिए जाते हो तो मार्केट में उसका कितना रुपया मिलेगा, this is your valuation, ठीक है, ये आपकी Valuation है, ठीक है। अब कैसे कैलकुलेट किया जाता है, एक आसान सा तरीका बता रहा हूँ। जो भी आपका रेवेन्यू है उसके मल्टीपल के ऊपर मिलता है एनुअल रेवेन्यू के, जो कि टर्नओवर होती है। तो आपने एक साल के अंदर मान के चलते हैं एक करोड़ रुपए की सेल करी है, ठीक है, एक करोड़ रुपए की सेल करी है एक साल पूरे के अंदर, प्रॉफिटेबिलिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको कुछ मल्टीपल के ऊपर पैसा आपकी Valuation देखी जाएगी। कईयों में पांच मल्टीपल होता है, कईयों पे दस भी होता है, कईयों पे और ज़्यादा भी होता है, डिपेंड करेगा बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर जिसके ऊपर मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो पांच मल्टीपल पकड़ के चलते हैं एग्जाम्पल के लिए। तो अभी आपकी टर्नओवर थी एक करोड़ की, इंटू में फाइव इज फाइव करोड़ रुपए आपकी Valuation होगी। बस आसानी का तरीका यही मान के चलो। अब ये मल्टीपल क्या होता है? मल्टीपल में सबसे पहले चीज़ देखी जाती है आपकी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी कितनी है, आपका बिजनेस कितना ज़्यादा स्केलेबल हो सकता है फ्यूचर के अंदर, पहली चीज़, सबसे बड़ी चीज़ है जो कि। तो अगर उनको लगता है इन्वेस्टर को कि भाई इसकी कंपनी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेगी, सेल्स ही है बेसिकली ये, तो अगर उनको लगता है कि आपकी कंपनी बढ़ेगी तो वो आपको ज़्यादा मल्टीपल दे देगी। दूसरी चीज़ प्रॉफिटेबिलिटी भी देख सकते हैं वो आपकी कंपनी की, कि आप कितने अच्छे प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर ऑपरेट कर रहे हो। वो आपकी टीम को भी देख सकते हैं, वो फाउंडर्स को भी देख सकते हैं किस टाइप के बंदे हैं। वो ये भी हो सकता है कि वो देख रहे हो कि भाई ये जो चीज़ लेके आ रहे हैं इनके पास कोई स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है या फिर नहीं है। अगर कोई स्ट्रेटेजिक एडवांटेज टाइप की हो तो आपको मल्टीपल और ज़्यादा मिल सकता है। अगर आप इंडस्ट्री लीडर हो किसी चीज़ के अंदर तो आपको और ज़्यादा अच्छा मिल सकता है। तो इन सारे फैक्टर्स के ऊपर मल्टीपल मिलता है। बेसिकली इंडस्ट्री के ऊपर भी कोई मल्टीपल सेट्स होते हैं कि हर इंडस्ट्री के कुछ कुछ मल्टीपल टाइप्स चल रहे होते हैं, तो वहाँ से आपको एक एस्टिमेशन मिल सकता है। तो कैसे चेक करोगे? सिंपल सी बात, आप किसी भी कंपनी का रेवेन्यू सर्च मारो, आपको मिल जाएगा पिछले साल का। उसके बाद उसने Valuation कभी भी रेज करी हो तो आप उसको सर्च मारो कि भाई कितने के ऊपर करी है, तो आपको उससे एक आइडिया मिल जाएगा कि उनके रेवेन्यू से कितने मल्टीपल पे उनकी Valuation के ऊपर उन्होंने पैसा रेज किया है। तो जहां वो आपको मल्टीपल समझने लग गए एक इंडस्ट्री का, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये मल्टीपल इस इंडस्ट्री का ये चल रहा है। तो आपका जो भी बिजनेस है वहाँ पे देखो, अगर आप ऐसा बिजनेस कर रहे हो जिसके ऊपर अभी तक किसी ने फंडिंग रेज नहीं करी है, तो, तो अभी आप मल्टीपल के लिए अप्रॉक्सीमेशन पाँच मान के चलो या तीन मान के चलो, तीन तो नहीं पाँच मान के चलो कि पाँच के मल्टीपल में आपको मिल जाना चाहिए। अगेन आपके बिजनेस में कोई इन्वेस्ट करना चाहता है या फिर नहीं।